दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। पहली खबर में देखिए, बिहार में बेच दी गई एक सौ अठासी फुट लंबी रेल पटरी लोहड़ चीनी मिल की संपत्ति को लेकर बियाडा और रेलवे के अपने अपने दावे। जी हाँ देखिए, रेल मंडल में फिर से स्क्रैप कटिंग मामले ने पूर्णिया व गारा की याद ताज़ा कर दी है। माफियाओं ने मधुबनी जिले के पंडौर से लोहड़ चीनी मिल जाने वाले रेल मार्ग करीब एक सौ अठासी फुट तक की पटरी काट कर बेच दी है। हालांकि पटरी बरामद भी कर ली गई है। मामले को लेकर 24 जनवरी को दरभंगा आउटपोस्ट में प्राथमिकी दर्ज की गई थी। मामले की जांच सीबीआई से कराई जा रही है। इसकी जानकारी बोर्ड को भेज दी गई है। सूत्र के मुताबिक उक्त रेलवे ट्रैक रेलवे की संपत्ति है या फिर संबंधित चीनी मिल की, जिसका खुलासा जांच के बाद होगा, क्योंकि पिछले दिनों ही बगल में चीनी मिल की जमीन खरीद हुई है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार सरकार ने दी है राहत, अब अधिक आ रहा है बिजली बिल तो ना हो परेशान, राज्य में शुरू होगी जांच। जी हाँ देखिए, पूरे बिहार में लोग यदि किसी चीज को लेकर सबसे अधिक परेशान है तो यह है अचानक से बढ़ता हुआ बिजली बिल। लेकिन अब जल्द ही उनकी यह परेशानी दूर होने वाली है। इसको लेकर राज्य सरकार ने बड़ा फैसला किया है। इसको लेकर सरकार की तरफ से मुख्य सचिव तक को जरूरी दिशा निर्देश दिया गया है। दरअसल बिहार के मुख्यमंत्री राज्य में बिजली बिल अधिक आने की समस्याओं को सुनकर काफी परेशान है। सीएम का जनता दरबार हो या फिर हाल ही में चल रही समाधान यात्रा, हर जगह उनको एक ही समस्या बार बार सुननी पड़ रही है। अब इन शिकायतों से परेशान सीएम नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लिया है। सीएम ने अब इस पूरे मामले को लेकर मुख्य सचिव को अपने तरीके से जांच करवाने का निर्देश दिया है। उन्होंने दो टूक कहा कि अब मुझे कहीं भी इस तरह की गड़बड़ी की शिकायत सुनने में नहीं आनी चाहिए। बड़ी खबर में देखिए, पटना हाईकोर्ट का केंद्र और राज्य सरकार को निर्देश, कहा ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जल्द बनाए सरकार। जी हाँ देखिए, पटना हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार को बिहार में एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बनाने के लिए विचार करने को कहा है। हाईकोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार को आदेश दिया है कि दोनों सरकारें पटना और बिहटा हवाई अड्डा के विकल्प के तौर पर राज्य में एक ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बनाने पर विचार करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बहु यातायात जमीन पर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा के तौर पर सभी सुविधाओं के साथ तैयार होता है। बिहार में अभी एक भी ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट नहीं है। चीफ जस्टिस की खंडपीठ ने केंद्र सरकार की इस सभी दलाल को ठुकरा दिया है कि बिहार में हवाई अड्डा के निर्माण जनहित का मामला नहीं है। हाईकोर्ट ने कहा कि छोटी सी हवाई पट्टी के ऊपर बड़े बड़े हवाई जहाज नहीं जा सकते हैं। ऐसे में बिहार को एक बड़े ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट की जरूरत है।
बड़ी खबर में देखिए, नौकरी से हटाए गए बिहार के उन्यासी टीचर्स, शिक्षा विभाग ने जारी किया आदेश। जी हाँ देखिए, शिक्षा विभाग ने पश्चिम चंपारण के उन्यासी शिक्षक शिक्षिकाओं को सेवा से बर्खास्त करने का आदेश जारी कर दिया है। नौकरी से हटाए गए सभी उन्यासी टीचर्स अनट्रेंड है। ऐसे में पश्चिमी चंपारण में साल 2006 या उससे पहले विभिन्न स्कूलों में कार्यरत 148 शिक्षक शिक्षिकाओं में से अब महज 48 की ही नौकरी सुरक्षित है। पटना हाईकोर्ट के आदेश का पालन करते हुए शिक्षा विभाग ने यह आदेश जारी कर दिया है। दरअसल पटना हाईकोर्ट ने 19 अक्टूबर 2022 को पश्चिमी चंपारण के मात्र 48 शिक्षक शिक्षिकाओं के ट्रेनिंग पूरी होने की तिथि को योगदान तिथि मानकर सेवा जारी रखने का आदेश दिया था। जिला शिक्षा कार्यालय के डीपीओ योगेश कुमार ने बताया कि उसी न्यायिक आदेश का अनुपालन शनिवार को किया गया। बड़ी खबर में देखिए, माउंटेन मैन दशरथ मांझी को भारत रत्न दिए जाने की मांग, तेरह सदस्य टीम गया से दिल्ली पैदल रवाना। जी हाँ देखिए, अपनी पत्नी को खो देने के बाद बिहार के एक मजदूर ने पहाड़ के बीच से रास्ता बनाने का प्रण लिया। उसके पास न ताकत थी और न पैसा, लेकिन अपने जुनून, जोश और जीत के बदौलत उसने इस असंभव काम को संभव बना दिया। हम बात कर रहे हैं माउंटेन मैन दशरथ मांझी की। आज भले ही वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन आज भी हम उन्हें उनके कामों की वजह से याद कर रहे हैं। माउंटेन मैन दशरथ मांझी को अब भारत रत्न दिए जाने की मांग की जा रही है। हालांकि यह मांग काफ़ी पुरानी है जो आज तक पूरा नहीं हो सका है। इसी मांग को लेकर तेरह सदस्यीय टीम गया से दिल्ली के लिए पैदल रवाना हुई है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी ने पद यात्रा में शामिल सदस्यों को टोपी और माला पहनाकर सम्मानित किया है। इस मौके पर जीतनराम मांझी ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपनी कुर्सी पर बाबा दशरथ मांझी को बिठाकर सम्मान दिया था, अब उन्हें भारत रत्न सम्मान से नवाजा चाहिए, यही हमारी मांग है। गया के गहलोर घाटी से रविवार को तेरह सदस्यीय टीम पैदल दिल्ली रवाना हुई। बड़ी खबर में देखिए, राज्य में 11 फरवरी तक छाया रहेगा कोहरा, पर तापमान रहेगा स्थिर। जी हाँ देखिए, बिहार में अभी दो तरह के मौसम का प्रभाव है। हिमालय और झारखंड से सटे हिस्से में ठंड तो दक्षिण बिहार में गर्मी का एहसास हो रहा है। मौसम शुष्क, तेज हवा और दिन में धूप होने की वजह से होली जैसा मौसम बना हुआ है। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में साइक्लोन सर्किल का प्रभाव है। मौसम विभाग के मुताबिक बिहार में पाँच दिनों तक मौसम शुष्क रहने की संभावना है। वहीं देखिए, इसी दौरान दिन और रात का तापमान स्थिर रहेगा, लेकिन तेज हवा सुबह और देर रात ठंड का एहसास होगा। बिहार के सभी जिलों में दिन और रात के तापमान में दोगुना अंतर है। दिन का तापमान 22 से 25 डिग्री के बीच और रात का तापमान 10 से 12 डिग्री के बीच रिकॉर्ड किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक पहाड़ों पर बर्फबारी हो रही है, इसलिए ऐसा मौसम चेंज हो रहा है।
बड़ी खबर में देखिए, केंद्र सरकार का बड़ा एक्शन, चीन के लिंक वाले एक सौ अड़तीस सट्टेबाजी और चौरानवे लोन ऐप्स पर बैन। जी हाँ देखिए, सट्टेबाजी और लोन ऐप्स के जरिए देश में लोगों को ठगी का शिकार बनाने वाले मोबाइल ऐप्स के खिलाफ केंद्र सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से चीन के लिंक वाले एक सौ अड़तीस सट्टेबाजी और चौरानवे लोन ऐप्स पर बैन लगाने का निर्देश संबंधित विभाग को दिया गया है। और देखिए, गृह मंत्रालय के निर्देश के बाद इन ऐप्स को ब्लॉक करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जांच के दौरान पाया गया कि इन ऐप्स का जासूसी और प्रोपेगेंडा के औजार के रूप में भी दुरुपयोग किया जा सकता है। वहीं इन्हें यूज करने वाले लोगों के डेटा की सुरक्षा को भी खतरा हो सकता है। बैन किए गए लगभग सभी ऐप चीन के द्वारा तैयार किए गए थे। चीन ने इस काम की जिम्मेवारी भारतीय नागरिकों को दे रखी थी। बड़ी खबर में देखिए, किडनी ट्रांसप्लांट के बाद 10 फरवरी को लालू आएंगे भारत। जी हाँ देखिए, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव 10 फरवरी को भारत लौटने वाले हैं। इस बात की जानकारी पार्टी के पूर्व सांसद ने ट्वीट करके दी है। राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव इन दिनों सिंगापुर में मौजूद है। लालू यादव वहां अपना किडनी ट्रांसप्लांट करवाने के बाद स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। इसी बीच अब यह जानकारी मिली है कि लालू यादव आगामी 10 फरवरी को भारत की राजधानी दिल्ली आ रहे हैं। इस बात की जानकारी राजद के पूर्व सांसद मोहम्मद अली अशरफ फातमी ने ओसामा जकरिया के ट्वीट को रीट्वीट करके दी है। बड़ी खबर में देखिए, पटना हाईकोर्ट का बड़ा आदेश, राज्य के उनचास ईंट भट्टों को तत्काल करे बंद। जी हाँ देखिए, पटना हाईकोर्ट ने राज्य में चल रही ईंट भट्टों को लेकर बड़ा आदेश जारी कर दिया है। हाईकोर्ट ने उनचास ईंट भट्टों को तत्काल बंद करने का आदेश दिया है। यह आदेश मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल और न्यायमूर्ति पार्थ सारथी के खंडपीठ ने दिया है। दरअसल पटना हाईकोर्ट ने ईटा भट्टा को फ्लाई एश ब्रिक्स में परिवर्तन के बारे में तेजी से कार्रवाई करने और प्रदूषण और वायु प्रदूषण पर नियंत्रण करने के लिए हर जरूरी कदम उठाने का आदेश दिया है। लोगों को जागरूक करने के लिए जब अभियान चलाने, पर्यावरण संरक्षण को लेकर पर्यावरण कानून का पालन करने का आदेश जारी किया गया है। यह आदेश मुख्य रूप से वैशाली और नालंदा जिलों के उनचास भट्टों को लेकर जारी किया गया है। पटना हाईकोर्ट ने वैशाली एवं नालंदा जिले के डीएम को तेईस पन्नों का आदेश दिया है, जिसमें यह कहा गया है कि वैशाली और नालंदा जिले के उनचास ईंट भट्टों को बंद करने के लिए तत्काल कदम उठाए जाए। बड़ी खबर में देखिए, पटना में अब आसान होगा सफर, इन रूटों पर चलेगी इकसठ नई सीएनजी बसें। जी हाँ देखिए, राजधानी पटना में बस से सवारी करने वाले यात्रियों को अब एक और बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। अब पटना की सड़कों पर पचहत्तर नई सीएनजी बसें चलने वाली है। इसको लेकर रूट मैप तैयार कर लिया गया है और इसमें एसी और नॉन एसी बसें शामिल है। दरअसल बिहार राज्य पथ परिवहन निगम की ओर से संचालित बस सेवा में से पचहत्तर नई सीएनजी बसों को शामिल किया गया है। इनमें पच्चीस एसी और पचास नॉन एसी बसें शामिल है। अब इन्हीं पचहत्तर नई बसों में से कुल इकसठ बसों को सिटी बस सेवा में शामिल किया गया है, जिनमें इक्कीस एसी और चालीस नॉन एसी बसें हैं। बसों का परिचालन शुरू होने से नगर सेवा की बसों की संख्या बढ़कर एक सौ पैंतालीस हो गई है। इनमें 120 सीएनजी और 25 इलेक्ट्रिक बसें शामिल है। इसके अलावा बची हुई बसों को लॉन्ग रूट में शामिल किया गया है। इनमें चार एसी और 10 नॉन एसी बसें हैं। इन शामिल होने से लंबे रूट की कुल बसों की संख्या बढ़कर 455 हो गई है। इनमें छः एसी और चार सौ उनचास नॉन एसी है। बीएसआरटीसी के प्लेट के कुल बसों की संख्या अब आठ सौ चौरानवे हो गई है, जिनमें से 600 उसकी अपनी बसें हैं और दो सौ चौरानवे पीपीटी मोड पर चलने वाली बसें हैं। बड़ी खबर में देखिए, अब अग्निवीर भर्ती में होगी ऑनलाइन परीक्षा, ऐसे होगा लिखित परीक्षा का पैटर्न। जी देखिए, भारतीय सेना ने फौज में शामिल होने के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए अग्निपथ योजना के तहत भर्ती प्रक्रिया में बड़े बदलाव की घोषणा की है। उम्मीदवारों को अब पहले एक ऑनलाइन कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन में शामिल होना होगा, उसके बाद फिजिकल फिटनेस और मेडिकल टेस्ट आयोजित किए जाएंगे। बता दें कि इसके पहले अग्निवीरों के लिए भर्ती प्रक्रिया एक अलग आदर्श का पालन करती थी। उम्मीदवारों को पहले फिजिकल फिटनेस टेस्ट से गुजरना होता था, जिसके बाद उनका मेडिकल टेस्ट होता था, फिर लिखित परीक्षा आयोजित की जाती थी। शिक्षा योग्यता के अनुसार प्रत्येक पद के लिए परीक्षा पैटर्न अलग है। उदाहरण के तौर पर बात करें तो इंडियन आर्मी जनरल ड्यूटी के लिए जनरल नॉलेज के 30 अंक के 15 प्रश्न पूछे जाएंगे, वहीं जनरल साइंस के 30 अंक के 15 प्रश्न पूछे जाएंगे, वहीं मैथ में 30 अंक के 15 प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके अलावा लॉजिकल रीजनिंग के 5 अंक के 15 प्रश्न पूछे जाएंगे। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में पीएफआई ने रची हमले की साजिश, हथियार भी जुटाए, एनआईए ने मसूबों पर फेरा पानी, 10 ठिकानों पर रेड। जी हाँ देखिए, एनआईए की टीम ने मोतिहारी के पीएफआई मॉड्यूल में दूसरे दिन भी छापेमारी जारी रखी। साथ ही इस मामले में पहले दिन हिरासत में लिए गए सभी लोगों से पूछताछ का सिलसिला भी जारी रहा। दूसरे दिन भी संदेह के आधार पर करीब पांच लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ की गई। मोतिहारी स्थित पीएफआई के इस मॉड्यूल का सीधा संबंध फुलवार शरीफ वाले मॉड्यूल से जुड़ गया है। इसके मद्देनजर एनआईए इस मामले में दर्ज अपने केस संख्या आर से इकतीस दो हज़ार बाईस को फुलवार शरीफ में जुलाई 2022 में हुई कार्रवाई से संबंधित केस से जोड़ते हुए जांच कर रही है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में 36 नई रेल लाइनें बिछेगी, सतासी स्टेशनों का भी होगा कायाकल्प। जी हाँ देखिए, आम बजट में बिहार में रेलवे के विकास के लिए पचासी सौ पाँच करोड़ की राशि दी गई है। कई नई परियोजनाओं को भी मंजूरी मिली है। 36 नई रेल लाइन बिछाने के लिए राशि दी गई है। वहीं सत्रह रूटों का दोहरीकरण भी होगा। वहीं उपभोक्ता सुविधाओं पर पूर्व मध्य रेल क्षेत्र में 630 करोड़ रुपए खर्च होंगे। जानकारी के लिए बता दें कि अररिया गलगलिया नई लाइन के लिए 700 करोड़ मिले हैं। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत बिहार के सतासी स्टेशनों का चयन किया गया है। इन स्टेशनों को अत्याधुनिक बनाया जाएगा। इनके लिए गया के लिए दो सौ छियानवे करोड़, मुजफ्फरपुर के लिए 442 करोड़, मोतिहारी के लिए 221 करोड़ और सीतामढ़ी के लिए दो सौ बासठ करोड़ प्रावधान है।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार के अलग अलग रूटों से गुजरेगी दो वंदे भारत एक्सप्रेस, पटना और बनारस से हावड़ा के लिए चलेगी ट्रेन। जी हाँ देखिए, बिहार के लोगों को केंद्रीय बजट में बड़ी सौगात मिली है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस साल बिहार के लोगों को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन देने की सौगात दी है। आपको बता दें कि पहली वंदे भारत ट्रेन पटना से हावड़ा रोड पर और दूसरी ट्रेन वाराणसी से गया के रास्ते हावड़ा के लिए चलेगी। यह बता दें कि वर्तमान में पटना से हावड़ा के लिए दुरंतो व जनशताब्दी एक्सप्रेस सहित कुछ ट्रेनें चलती है। वही वंदे भारत ट्रेन दुरंतो व जनशताब्दी की तुलना में तेज चलेगी और यात्रियों को कम समय में ही गंतव्य स्टेशन तक पहुंचाएगी। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।